हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में हम देखेंगे जो भी Army GD के जो भी छात्र हैं, Army GD की बात करने वाला हूं। 2022 में आने वाले क्वेश्चन, यदि आप Army GD का पेपर देने वाले हो, क्लर्क का या फिर नर्सिंग का, तो मैथ क्वेश्चन वहां पूछे जाते हैं और मैथ के रीजनिंग और यहाँ और मैथ के क्वेश्चन दोनों मिलाकर जो आ, बात की जाए जीडी के अंदर 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और 20 क्वेश्चन को इस वीडियो में देखेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप से ही आपके क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे। और जो भी ट्रिक हम इन क्वेश्चनों को लगाएंगे सेम टू सेम ऐसे ही ट्रिक को ट्रिक लगाकर क्वेश्चनों को सॉल्व करना है तुम्हें एग्जाम में, याद रखना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप ऐसे ट्रिक लगाकर हर क्वेश्चन को बहुत समय कम समय में क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो देखो यहां जो पहला हमारा क्वेश्चन बना है, याद देखना 30 क्वेश्चन मैंने ऊपर के जो थे जीके जीएस से रिलेटेड वो क्वेश्चन मैंने करा दिए। अब 31वां और जो मैथ का क्वेश्चन है वो देखेंगे 31 से लेकर 50 तक, टोटल 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको बताया कि 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसमें से 30 क्वेश्चन जीके जीएस के और 20 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, यदि आप टोटल, मैं कह रहा हूं 50 में से यदि आप 35 से 40 क्वेश्चन करे आते हैं, 35 प्लस करके आ जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, समझ रहे हो। तो थोड़ा सा मेहनत कर लो, बड़े आराम से क्वेश्चन कर दोगे, चुटकियों में क्वेश्चन को करके जाओगे, क्योंकि मैं उस लेवल से क्वेश्चन करा रहा हूं आपको। ठीक है, देखो देखो यहां हमें एचसीएफ ज्ञात करना है। एचसीएफ जिसे महात्म समवर्तक कहा जाता है। तो यहां जब भी एचसीएफ की जब भी बात करें क्वेश्चन में, तो सबसे पहले क्वेश्चन जो भी नंबर दे रखे हो, जैसे कि यहां 12 15, देखो 12 15 और 18 21 दे रखा है, तो इन क्वेश्चनों के जो अंतर देखते हैं, इनका अंतर कितने कितने का है। तो देखो 12 3 15, 3 का अंतर है, 18 3, देखो 15 3 18, 3 का अंतर है, और इसी प्रकार से 18 3 21, 3 3 का अंतर है। यदि इन सब में समान है अंतर, तो जो अंतर आता है वही उसका आंसर होता है, मतलब कि तीन तीन ही उसका आंसर होगा। क्यों? क्योंकि जो तीन है वो सभी जो तीन से ये सारी संख्या कटती होंगी। तो देखो 12 भी कट रहा है, 15 भी, 18 भी और 21 भी, इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, इसका जो एचसीएफ होगा वो होगा हमारा तीन। Option number C is right. कभी भी एचसीएफ ज्ञात करने के लिए कहे तो उनका अंतर निकाल लेना और जो अंतर आए उससे ये देख लेना कि ये चारों संख्या, पांचों संख्या, जो भी संख्या दे रखी है वो डिवाइड हो रही है। यदि वो डिवाइड उस संख्या से हो रही है तो वही हमारा आंसर होगा। तो option number C is right. Next question को देखते हैं, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से। एक क्वेश्चन, इस क्वेश्चन को एक बार देखेंगे सभी लोग, करने की कोशिश करेंगे। बोल रहा है कि 12 लड़कों का औसत 10 वर्ष है, उनमें से 11 लड़कों का औसत, मतलब 12 में से ही जो एक लड़का कम कर दिया जाए तो उसमें से 11 लड़कों का औसत 9 वर्ष है, तो 12वें लड़के का औसत क्या होगा। जब भी औसत ऐसी बात करें क्वेश्चन में औसत आयु पूछने लगे तो हमें सबसे पहले करने का तरीका क्या है, देखो याद कर लेना, इनका आपस में गुणा कर देना है और गुणा करके जो भी आए उनको आपस में घटा देना है, आंसर आ जाएगा। कैसे? जैसे कह रहा है कि बारह बारह लड़कों का औसत आयु कितनी है, आपको 10 वर्ष है, तो टोटल की गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 120 वर्ष हो जाएगा। इसी प्रकार से अब कह रहा है 11 लड़कों का औसत कितना है, तो आप बोलोगे 9 वर्ष है, 9 से गुणा करेंगे तो 99 हो जाएगा। इन दोनों को मैंने कहा दोनों की गुणा करना और घटा देना, तो 120 में से 99 घटाएंगे तो 21 आ जाएगा। 21 वर्ष क्या होगा, बारहवें लड़के का हमसे पूछा बारहवां, क्योंकि देखो यहाँ ग्यारह लड़का है, यहाँ बारह लड़का है, तो एक लड़का ज्यादा है ना यहाँ, तो यदि इन दोनों में से आपस में घटा देंगे तो एक लड़का की जो लास्ट माना जो बारहवां लड़का, बारहवें नंबर का जो लड़का होगा वो उसकी आयु निकल के आ जाएगी इक्कीस वर्ष। तो ऑप्शन नंबर ए इस परम सत्य आंसर। कितना टाइम लगा? कुछ भी टाइम नहीं लगेगा आपको करते हुए, बस बोलना है, मुझे समझाते हुए आपको टाइम लग रहा है, करते हुए टाइम नहीं लगेगा मेरे दोस्त। क्वेश्चन को करने का सिंपल तरीका यही होता है बिल्कुल। अब देखो ऐसा कभी भी क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए कि उसका मूलधन दे रखा हो और उसके बाद में देखो मूलधन जैसे मूलधन दे रखा हो और साथ ही साथ उसका परसेंटेज दे रखी हो, वार्षिक दर और वर्ष पूछ रखे और साधारण पर जब भी ब्याज करे साधारण ब्याज कितना होगा, तो आपको ऐसा ही बराबर याद आ जाना चाहिए पीआरटी बटे हंड्रेड। ये सूत्र होता है साधारण ब्याज का। आप इस क्वेश्चन में रख देंगे आंसर आ जाएगा। देखो ये पी है, ये आर का मान दे रखा है, ये टी दे रखा है और बटे हंड्रेड गुणा करेंगे तो ऐसा ही क्या होता है, ये साधारण ब्याज होता है, तो ऐसा ही बराबर निकल के आ जाएगा। देखो यहाँ कह रहा है अठारह चार सौ चालीस इंटू are पंद्रह परसेंट दे रखा है, इंटू चार वर्ष के लिए इंटू सौ, और सौ से गुणा करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। देखो जीरो से जीरो कट जाएगा, पांच दूनी दस होता है और पांच तीन पंद्रह होता है, दो से काटेंगे दो गुणा यहाँ छह आ जाएगा, इन दोनों गुणा तो कितना आ जाएगा eight four four into six से गुणा करेंगे हमारा आंसर आ छह, छह चौक चौबीस हासिल दो, छह चौक चौबीस दो, छब्बीस हासिल कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। और देखिए दो दो के यहाँ देखो ये ऑप्शन नंबर देखो यहाँ लास्ट में ये देखो बाकी किसी में दिख रहा है आपको चार छह नहीं दिख रहा, ऑप्शन नंबर ए लगा दो, answer right, option number A परम सत्य आंसर है। किसी को कोई डाउट तो कमेंट सेक्शन में बताओ। बिल्कुल चुटकियों में क्वेश्चन करेंगे, साथ में पूरे पूरे गुणा भाग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी मेरे दोस्तों, पूरा गुणा भाग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऑप्शन को भी हम देखेंगे, ऑप्शन को भी फोकस करेंगे एक बार, क्योंकि हमें आंसर जल्दी लाके आना है, हमें पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके नहीं दिखाना है, हमें बस ये दिखाना है हमारा आंसर राइट कैसे है, बहुत चुटकियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप एक बार कोशिश करिए करने को, आप कैसे करोगे। ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जो आपके Army GD में पूछे जा चुके हैं, बहुत ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है और 2022 के एग्जाम में मैं आपसे वादा करता हूं यहां से कोई बाहर नहीं जाएगा। आप इन क्वेश्चनों को करिए ध्यान से। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। ये कह रहा है यदि ये जो मैं आपको बता दूं, ये एम जो राम सिंह यादव की जो बुक है उससे ये क्वेश्चन लिए गए हैं, मैं सिंपल बता रहा हूं आपको, ये क्वेश्चन राम सिंह यादव के सारे बुक के क्वेश्चन है, सिंपल तरीके से आपको करा रहा हूं। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे। कह रहा है एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए कितने हैं, एक सप्ताह के लिए 28 दर्जन केले की आवश्यकता पड़ती है। एक कैंटीन में एक सप्ताह, एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं आपको सात दिन होते हैं, सात दिनों में 28 दर, 28 दर्जनों की केलों की आवश्यकता होती है। तो कह रहा है सैंतालीस दिनों में कितने केलों की आवश्यकता होगी, कितने केलों की, तो आप कहोगे सात में 28 दर्जन की आवश्यकता पड़ रही है।
तो एक दिन में कितने की पड़ेगी? सात चौक अट्ठाईस, चार दर्जन की आवश्यकता पड़ेगी, चार दर्जन की आवश्यकता पड़ेगी। इसी प्रकार से कह रहा है सैंतालीस दिनों में कितने होगी, तो सैंतालीस से हम चार की गुणा करेंगे। अब कह रहा है केलों की आवश्यकता होगी, यहां दर्जन नहीं पूछा है हमसे, केले, तो एक दर्जन में कितने केले होते हैं, तो आपको बारह, तो हम बारह से इनकी आपस में गुणा कर लेंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा। बताओ फटाफट क्या रहने वाला है, गुणा करिए सभी लोग। देखिए हम चार से छह, देखो सात चौक अट्ठाईस हो जाएगा, तो एक सौ अट्ठासी तो ये आ जाएगा, इंटू बारह से गुणा करेंगे और बारह से जो गुणा करेंगे तो आ जाएगा बाईस सौ छप्पन। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्ता आंसर है, वो गुणा कर लो, क्योंकि यहाँ दर्जन, हमें दर्जन केलों की संख्या निकालनी है, हमें दर्जन नहीं पूछा है। दर्जन पूछता तो एक सौ अट्ठासी दर्जन हो जाते, और केलों की संख्या पूछा है तो बारह से और गुणा कर लेंगे तो बाईस सौ छप्पन हो जाएगा, केलों की आवश्यकता होगी सैंतालीस दिन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, ऐसा कभी भी घनमूल पूछ ले कि इक्कीस सत्तानवे का घनमूल निकालो, तो आप किस प्रकार से निकालोगे, कोई ट्रिक है आपके पास में? इस क्वेश्चन को हमेशा ऑप्शन से करते हैं, याद रखना, हमेशा ऑप्शन से करते हैं ऐसे क्वेश्चनों को। आप सात का तीन बार, घन का मतलब होता है क्यू, किसी भी संख्या का मतलब कि एक्स की क्यू, इस संख्या की क्यू, वो उसका घन होता है। अब एक बात बताओ, घनमूल निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखेंगे एक बार इस क्वेश्चन को। सात की यदि क्यू करूंगा, सात तिया सात सत्तर उनचास, उनचास सत्ते कितना होता है, तीन सौ तैतालीस होता है, आपको पता है। यदि मैं ग्यारह की क्यू करूंगा, यदि मान लीजिए ग्यारह का लास्ट वाले अंकों का मैं क्यू करूं तो एक एकम एक, एक मतलब कि लास्ट में केवल एक का अंक आएगा, तो ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस ग्यारह कितना होता है, तीन तेरह इकतीस होता है, इस बात को याद रखिए। और तेरह की यदि क्यू की बात करूं, अब यहां देखो लास्ट वाली संख्या का हम क्यू कर दें, तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, तो लास्ट में सात इसके आ रहा है, ये हमें पता है। यदि हमें इसके नौ के लास्ट में नौ के क्यू करूं, नौ देखो नौ ने इक्यासी, इक्यासी ने सात सौ उनतीस होता है, नौ ने क्या सात सौ उनतीस होता है, नौ के क्यू तो नौ लास्ट में आ रहा है, तो इसका मतलब हमें तो सात लास्ट में लाना है, वही हमारा आंसर होगा, तो ये तो होगा नहीं, तो सात लास्ट में किसमें आए, तेरह में, ऑप्शन नंबर सी लगा दो। कितना परफेक्ट ट्रिक है, कितनी परफेक्ट ट्रिक है बताओ। मतलब कि ऑप्शन से हम क्वेश्चन को देखेंगे और क्वेश्चन देखने का जो तरीका होगा ना, मैं आपको दोबारा बताता हूं, क्वेश्चन देखने का जो तरीका होगा, यदि हमसे उसने कहा है भाई क्यू याद करनी है, क्या करना है, क्यू याद करनी है, क्यू। अब हमें यहां देखो लास्ट में सात है, तो ऐसी क्यू करके हमें सात तो आना चाहिए। देखो सात तीन होता है, यह तो तीन लास्ट में आ रहा है, सात सौ उनचास, उनचास सत्तर सात तीन सौ तैतालीस होता है, तो ये खत्म कर दो। यहाँ ग्यारह ग्यारह देखो एक की यदि कितनी बार क्यू करेंगे तो एक ही आएगा लास्ट में, तो ये भी खत्म हो गया। तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, सात आ गया लास्ट में। यदि इसकी लास्ट में भी देख लो, नौ ने नौ ने नौ ने इक्यासी, इक्यासी ने सात सौ उनतीस, नौ आ जाएगा, तो ये क्या नौ। अब देखो इसमें तो वैसे कट गया, तो हमारा सात जो लास्ट में है वही तो घनमूल होगा, ऑप्शन नंबर सी परम सत्य आंसर। मतलब कि हम ऑप्शन से क्वेश्चनों को करेंगे, मेरा कहने का मतलब ये है, समझ रहे हो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए एक बार।
छियालीसवां क्वेश्चन कह रहा है एक आयताकार क्षेत्रफल की लंबाई इतनी और चौड़ाई इतनी है। एक आयताकार का मतलब ये आयत है, मैं ध्यान से देख लीजिए, इसकी जो लंबाई है यहां से यहां तक वो तीस है और ये इसकी चौड़ाई है यहां से यहां तक वो बीस है। हमसे परिमाप पूछ रहा है। परिमाप का मेरा दोस्तों, परिमाप का मतलब होता है चारों भुजाओं का योग। मतलब क्या है, मतलब कि तीस ये है तो ये भी तीस होगी, ये बीस है यहां से यहां तक तो ये भी बीस होगी। अब इन सब का जोड़ जो होता है वो परिमाप कहलाता है। मतलब कि एक और एक दो, मतलब कि two A plus two B ये कह सकते हैं। टू ए प्लस टू, इसे ए मान लीजिए, इसे बी मान लीजिए, बात यही है ना। इन दोनों को जोड़ दो, दो इंटू ए का मान कितना है तीस है तो तीस रख दीजिए, प्लस बी दो का मान कितना है बीस है तो बीस रख दीजिए, तो चालीस प्लस साठ बराबर कितना आ जाएगा सौ मीटर। कितना आ जाएगा सौ मीटर, यही हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब कि इन सब का जोड़ देखो, बीस और बीस चालीस, तीस और तीस साठ, बीस चालीस और साठ कितना हो जाएगा सौ हो जाएगा, तो सौ मीटर हमारा आंसर हो जाएगा। तो परिमाप का मतलब होता है उन सभी भुजाओं का योग परिमाप कहलाता है, चाहे वो त्रिभुज हो, वृत्त हो, गो गोला हो, कुछ भी हो। परिमाप का मतलब होता है उसके चारों ओर जो परिधि है उसकी यदि हम माप करें वो उसका परिमाप होता है, चाहे वो घन हो, घनाभ हो, ठीक है, शंकु हो, कुछ भी हो, उनकी जो भुजाएं होती हैं, चारों भुजाओं का योग या तीनों भुजाओं का योग जो होगा वो उसका परिमाप कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चले, चलो इस क्वेश्चन को देखेंगे। ये कह रहा है एक पाइप एक टंकी, देखो एक पाइप एक पानी की टंकी को दूसरे पाइप से तीन गुना पहले भर लेता है। माना एक पाइप ए है, दूसरा पाइप बी है, बी पाइप को एक घंटा लगता है और इसको तीन घंटे लगते हैं। दूसरा पाइप से तीन गुना पहले भर लेता है, दूसरे पाइप से तीन गुना पहले भर लेता है पहला पाइप, पहले पाइप तीन गुना पहले भर लेता है, मतलब तीन गुना पहले मतलब क्या है, ये एक घंटे में भर देता है, इसे तीन घंटे लगते हैं, दूसरे पाइप से तीन गुना पहले भर लेता है, मतलब कि इसको सिंपली रुको, इसको क्या हो जाएगा, एक मिनट देख लेते हैं, इसको क्या हो जाएगा, जस्ट मोमेंट, ये देखो इसको एक घंटा लगता है तो इसे तीन घंटे लगते हैं, एक अनुपात तीन मान लो कि एक पाइप एक पाइप एक पानी की टंकी को दूसरे पाइप से तीन गुना पहले भर लेता है, तो ये इसे तीन घंटे लगते हैं, इसे एक घंटे भर देता है। यदि बात की जाए ये दोनों पाइप, सॉरी दोनों पाइप खाली, देखो खाली टंकी को तीस मिनट में भर देते हैं, यदि इन दोनों पाइप को मिला दिया जाए, मतलब एक और दो, चार घंटे में जो कर रहे थे काम, ठीक है, चार मान लो जो चार काम कर रहे थे जो भी, तो उसको कितने में तीस मिनट में भर लेते हैं, तो चार से इन दोनों को जोड़कर हम इसकी गुणा कर लेंगे, चार तिया बारह, चार तिया बारह, एक सौ बीस मिनट लगेंगे इन दोनों को।
टोटल जो काम होगा वो 120 मिनट होगा, ठीक है, 120 मिनट होगा टोटल। यदि ये दोनों मिलकर काम को कितने में, केवल 30 मिनट में खत्म कर देंगे मिलकर। अब वो कह रहा है कम पाइप, छोटा पाइप, मतलब क्या है, धीमी पाइप वाला कौन सा होगा, धीमी वाला यही तो होगा, धीमी पाइप वाला ये। अब ये जो पाइप है एक, अब वो कितने में कर देगा, ये कितने, ये कितने, इतने मिनट लग रहे हैं, 120 मिनट लग रहे हैं, तो ये कितने में करेगा अकेला, तो कहोगे 120 मिनट में करेगा। यदि बात करता बी तेज वाला कितनी जल्दी कर देगा, तो ये 40 मिनट में कर देगा, 40 मिनट में कर देगा, ये 120 मिनट लगेंगे। तो हमसे धीमे, धीमी वाली पाइप, धीमे वाला पाइप कितने कर दे, भर देगा, तो 120 मिनट। 120 मिनट का मतलब क्या होता है, दो घंटे। ऑप्शन नंबर डी लगा दो, ऑप्शन नंबर डी लगा दो। कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी किसी को नहीं होनी चाहिए ना, ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल सिंपल तरीके से करो इस क्वेश्चन को, ऐसे करो। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या जो सत्रह से विभाजित है वो कौन सी होगी। जब पांच अंकों की संख्या की बात की जाती है तो आप इस क्वेश्चन को ऐसे ही करोगे, पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख लेंगे आप, उसके बाद में उसको क्या करेंगे, इस प्रकार से डिवाइड कर दीजिए, या फिर आप इसको क्या कर सकते हैं, दूसरा तरीका क्या है इसको करने का, दूसरा तरीका इसको भाग कर दीजिए, कितने से, सत्रह से। सत्रह से ही भाग करेंगे तभी इस क्वेश्चन का आंसर आ पाएगा। सिंपल, क्योंकि विभाजित करने के लिए बोल रहा है तो इसको हम विभाजित कर देंगे। तो करो, देखिए सत्रह पंजे कितना होता है बेटा, पिचासी होता है। कितने बचेंगे, चार बचेंगे और एक चौदह बचेगा, नाइन उतार लेंगे ये वाले। उसके बाद में हम क्या करेंगे, सत्रह अट्ठे कितना होता है, सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस होता है बेटा, एक सौ छत्तीस घटा देंगे तो तीन बचेगा, एक बचेगा, फिर हम यहाँ नौ उतार लेंगे, फिर सत्रह सत्रह अट्ठे एक सौ छत्तीस होता है। इसी प्रकार से कितना बचेंगे, यहां बचेंगे हमारे पास तीन, फिर यहां हम उतार लेंगे कितने, नौ। अब देखिए सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दूनी चौंतीस होता है, फिर हमारे पास कितने बचेंगे, पांच। पांच शेषफल जो हमारे पास बचे, ये पांच शेषफल बचे, ज्यादा है तो हमें क्या करना है, इन संख्या में से नाइनटीन नाइनटी नाइन नाइन, इसमें से हमें क्या करना है, पांच को घटा देना है। पांच को जो घटा देंगे वो सत्रह से पूरी संख्या विभाजित होगी, तो पांच घटाएंगे नौ में तो चार बचेगा, चार नाइन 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 नाइन। तो आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर क्या है, डी इस पर सत्ता आंसर है। ऐसे क्वेश्चन को हम इस प्रकार से ही करेंगे, बिल्कुल भाग करना है और जो शेषफल है उसको घटा देना है, बस यही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ सकता है, देखो इस क्वेश्चन को, यदि इस क्वेश्चन को देखे जाए, उनतीसवें क्वेश्चन को एक ध्यान से देखेंगे सभी लोग, उनतीसवें क्वेश्चन को कह रहा है एक समबाहु त्रिभुज का एक भुजा बारह सेंटीमीटर है, उसका क्षेत्रफल क्या हुआ। देखिए समबाहु का मतलब होता है जिसकी सभी भुजाएं ए ए ए, ये सभी भुजाएं बराबर होती हैं, समबाहु सभी भुजाएं बराबर हो। यदि ये 12 सेंटीमीटर है तो ये भी 12 सेंटीमीटर होगी, ये भी 12 सेंटीमीटर होगी। हमसे ये पूछा है क्षेत्रफल क्या होगा, तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल जब भी पूछे, देखो समबाहु को छोड़कर और किसी त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ ले एग्जामर, तो हमेशा याद रखना एक बटे दो ऊंचाई प्लस ऊंचाई इंटू आधार इंटू ऊंचाई, ठीक है, आधार इंटू या फिर यहाँ आधार इंटू ऊंचाई, ये होता है। और सभी त्रिभुज जैसे द्विबाहु द्विसमबाहु त्रिभुज हो गया, ठीक है, विषमबाहु त्रिभुज हो गया, उनका क्षेत्रफल। यदि इस क्षेत्रफल की, यदि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कभी आपसे पूछता है, जैसे इसमें पूछा है, तो इसका होता है अंडर रूट तीन बटे चार भुजा की स्क्वायर। याद रखिए क्या होता है, भुजा की स्क्वायर। इसको आप याद कर लीजिए, भुजा की स्क्वायर, अंडर रूट तीन बटे चार भुजा की स्क्वायर, इसका ये क्षेत्र सूत्र होता है समबाहु त्रिभुज का। लेकिन और किसी त्रिभुज की बात करें समबाहु त्रिभुज को छोड़कर, तो एक बटे दो आधार इंटू आधार इंटू ऊंचाई, बस ये उसका क्षेत्रफल होता है और त्रिभुज का। लेकिन समबाहु त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं समान होती हैं तो अंडर रूट तीन बटे चार भुजा की स्क्वायर। तो इसमें हम क्या करेंगे, देखो यहां अंडर रूट होगा और यहां भी अंडर रूट होगा, ठीक है। अब इसमें हमें सूत्र रख देना है, भुजा हमें दे रखी है बारह सेंटीमीटर, तो हम क्या करेंगे अंडर रूट तीन बटे चार इंटू भुजा दे रखी है बारह इंटू बारह। अब इसको काटिए, कितने से कटेंगे, काट लीजिए, यह देखो तीन बार चले जाएगा और बारह तीन छत्तीस आ जाएगा, तो छत्तीस अंडर रूट तीन आ जाएगा, छत्तीस अंडर रूट तीन, ऑप्शन नंबर ये होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा भाई, ऑप्शन नंबर छत्तीस अंडर रूट तीन, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या रहने वाला है, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या, तीन चौक बारह हो जाएगा, देखो चार तीन बारह और बारह तीन छत्तीस हो जाएगा, अंडर रूट इतना आ जाएगा, छत्तीस अंडर रूट तीन, ऑप्शन नंबर ए। इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से। ये क्वेश्चन को याद करना, सूत्रों को लिखते रहना बहुत जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, किन्हीं दो संख्या का कुल योग कितना है बेटा, पच्चीस है, उनका अंतर तेरह है, तो संख्या बताइए। बताओ कैसे करोगे इस क्वेश्चन को। देखो इस क्वेश्चन को हमें करने के लिए क्या करना पड़ता है, देखो यहां हमसे कह रहा है कि दो संख्या का योग, मतलब कि x प्लस वाई बराबर जो है वो पच्चीस दे रखा है। कह रहा है उनका अंतर, मतलब कि उन दोनों संख्या का माइनस यदि घटाया जाए तो कह रहा है वो तेरह बचता है। अब एक बात बता दो, ऐसे भी क्वेश्चन को जब भी क्वेश्चन आता है तो इन क्वेश्चन को भी हम किससे करते हैं, ऑप्शन से करते हैं बेटा, ऑप्शन से करते हैं। ऑप्शन कैसे करोगे, अब देखो बारह और इन दोनों संख्या को, एक संख्या ये है, एक संख्या ये है, एक संख्या ये है, एक संख्या ये, एक संख्या ये, एक संख्या, एक संख्या और एक संख्या, ये संख्याएं हैं। अब एक बात मुझे बता दूं, आप सिंपल सोच सकते हो, जब ये सब संख्याएं हैं, दो संख्याएं दे रखी हैं, तो यदि हम बारह में से बारह और तेरह तो पंद्रह होता है, यदि हम बारह में से क्या तेरह को घटाएं तो तेरह बचेंगे, तो नहीं बचेंगे तो कट गया। पंद्रह तो होता है कि इक्कीस में से चार को घटाएं क्या तेरह बचेगा, ये ये दोनों कंडीशन फॉलो होनी चाहिए, जुड़ के पंद्रह आने चाहिए और घट के तेरह आना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा। इन दोनों घटाएं तो नहीं, देखिए उन्नीस में से छह घटाएं तो तेरह तो बचेगा और उन्नीस और छह पच्चीस हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी परम सत्य आंसर है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को करो ऑप्शन से।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है, एक गोले की त्रिज्या कितनी है, वो कह रहा है सात सेंटीमीटर है, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। जब भी गोले की बात करे उसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए कहे तो याद रखना मेरे दोस्त, या तो वो संपूर्ण क्षेत्रफल पूछ लेगा या आपसे वक्र क्षेत्रफल पूछ लेगा, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल से कहते हैं, वो हमेशा समान रहता है, चेंज नहीं होता। तो क्या होता है, चाहे वो वक्र क्षेत्रफल कोई सा भी हो गोले का, वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. इसको याद रखिए, गोले का क्षेत्रफल कोई सा भी हो, जब वक्र पृष्ठ पूछ ले, संपूर्ण पृष्ठ पूछ ले या पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ ले, उसका जो क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल का जो सूत्र होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर. हम इसमें सूत्र में रख देंगे, देखिए फोर और पाई का होता है बाईस बटे सात और आर हमारी सेंटीमीटर त्रिज्या दे रखी है सात इंटू सात, इन दोनों का कट जाएगा आपस में और इसकी इसकी गुणा करेंगे, देखो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ इंटू सेवन से गुणा करेंगे, देखो यहाँ से आठ हट जाएगा और इंटू जो सात बचे वो यहाँ कर दिए, इन दोनों के आपस में गुणा करेंगे तो क्या आएगा, इन दोनों के आपस में देखिए सात अट्ठे छप्पन, छह आ गया, ठीक है, और सात अट्ठे छप्पन, छप्पन और छह कितना होगा, इकसठ हो जाएगा बेटा, छह सौ इकसठ सेंटीमीटर, सॉरी हाँ छह सौ सोलह सेंटीमीटर, सोलह छह दो, देखो छह सौ सोलह सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर होगा, सोलह छह सौ सोलह सेंटीमीटर, ऑप्शन नंबर बी परम सत्य आंसर होगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से करेंगे हम, कभी भी कोई मतलब कि भेदभाव नहीं करना है, कभी भी भेदभाव नहीं करना है हमें, ठीक है, याद रखेंगे। ऐसे क्वेश्चन को चुटकियों में करेंगे, सूत्र याद रखेंगे हमेशा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने देखो, ये बयालीसवां क्वेश्चन है और बयालीसवें क्वेश्चन को कह रहा है यहाँ आपको एल सी एम ज्ञात करना है। मैंने आपको एच सी एफ की ट्रिक बताई थी, फर्स्ट क्वेश्चन जो अभी दिया था उसमें ये बोला गया था बेटा इन दोनों का अंतर आपको निकाल के एच सी एफ को ज्ञात करते हैं, लेकिन एल सी एम को कभी भी आप करो तो एल सी एम को हमेशा आप काट के करो कि आपकी लाइफ में कभी कोई प्रॉब्लम ना आए। आप इस प्रकार से काट के करो, कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। दो से काट दो चार बचेगा, यहाँ पांच बचेगा, यहाँ पंद्रह की ऐसे उतार लो, यहाँ आठ बचेंगे, यहाँ दस बचेंगे, फिर काटो इसको पांच से डिवाइड कर दो, यहाँ चार बचेंगे, यहाँ एक बचेगा, यहाँ तीन बचेंगे, यहाँ तुम्हारे आठ बचेंगे, यहाँ दो बच जाएंगे, फिर इसे दो से डिवाइड कर दो, यहाँ दो बच जाएंगे, फिर यहाँ एक है, यहाँ तीन बचेंगे, यहाँ चार बच जाएंगे, यहाँ एक बचेगा, फिर दो से डिवाइड कर दो, फिर यहाँ दो बचेंगे, यहाँ एक बच जाएगा, यहाँ एक बच जाएगा, यहाँ तीन, यहाँ दो, और फिर यहाँ इन दोनों गुणा करेंगे तो छह बच जाएंगे। बस अब आपस में गुणा कर लेना है। तो आप ये करो, पांच दूनी कितना होता है दस, ये कितना होता है छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और इंटू दस कितना हो जाएगा बेटा दो सौ चालीस। यही हमारा राइट आंसर होगा। कभी भी एलसीएम कभी भी ज्ञात करने के लिए कहे तो आप इस तरीके से ही करना है, आपका आंसर कभी गलत नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है, एक बार देखिएगा इस क्वेश्चन को। हमसे पूछा दस परसेंट, बीस परसेंट और तीस परसेंट के क्रमवार छूट निम्नलिखित में से अकेली छूट के बराबर होगी। देखिए यदि दो छूट आपसे पूछे, अकेली छूट तो होती है x plus y minus x y बटे हंड्रेड, इस सूत्र से कर देते हैं यदि दो सूत्र दे रखे होते हैं, ठीक है। अब यहां हमसे देखो, जस्ट मोमेंट रुकिए, अब यहाँ क्या है देखो, यहाँ ध्यान से देखना है आपको, यहाँ आपको ध्यान से देखना है, थोड़ा सा ध्यान से देखना है, देखो यहाँ थोड़ा सा ध्यान से देखना है। हमसे हमें दे रखी है तीन छूटे, तो हमेशा याद रखना इसे हम फ्रैक्चर वैल्यू में तोड़ के कर सकते हैं। ये आपको एक तरीका देखो, एक तरीका तो ये हो सकता है, मानिए सौ परसेंट था, हमें परसेंटेज निकालनी है, इंटू यदि मान लीजिए दस परसेंट की छूट दी जाए तो आप हो गए नब्बे की छूट दी गई सौ से। इसी प्रकार से बीस परसेंट की छूट दी जाए तो सौ से कितने की बीस परसेंट तो अस्सी बचेगा। इसी प्रकार तीस परसेंट की छूट दी जाए तो सत्तर, सत्तर बटे सौ हो जाएगा। अब जो कट रहा है उसको काट देंगे, जो कट रहा है उसको काट देंगे, जो कट रहा है उसको काट देंगे। देखो अब यहाँ आपस में इन सब की गुणा कर लेंगे, नौ इंटू एट इंटू सेवन की गुणा करेंगे बटे दस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा पांच सौ जीरो चार बटे दस। अब यहाँ पॉइंट एक के बाद पॉइंट है तो एक के बाद पॉइंट लगा दो, पचास पॉइंट चार, पचास पॉइंट चार तो आया। अब हम तो आंसर तो है नहीं, तो आपको छूट के बराबर है, तो हमने माना कितना था सौ, सौ में से क्या करेंगे बेटा, सौ में से पचास पॉइंट चार को घटा देंगे तो हमारे पास आ जाएगा उनचास पॉइंट सिक्स परसेंट। यही हमारा आंसर है। एक तो तरीका ये हो गया इस क्वेश्चन को करने का। अब दूसरे तरीकों के वो देख लो, यदि ये क्वेश्चन तरीका आपको सॉल्व नहीं हो पा रहा है, कोई इश्यू आ रहा है, लेकिन इश्यू नहीं आएगा मुझे पता है, लेकिन फिर भी कोई इश्यू आ रहा है तो इस क्वेश्चन को हम दोबारा से देखेंगे, मतलब दूसरे तरीके से देखेंगे। आपको इस तरीके से भी सिंपल तरीके से, शॉर्ट तरीके से आप कर पाएंगे क्वेश्चन को। अब दूसरा तरीका क्या है वो देख लीजिए एक बार। दूसरा तरीका क्या है इस क्वेश्चन को करने का, फ्रैक्चर वैल्यू में तोड़ेंगे इसको, परसेंटेज को। दस परसेंटेज का मतलब क्या होता है सभी लोग बताएंगे। दस परसेंटेज का मतलब क्या होता है सभी लोग बताएंगे। दस परसेंटेज का मतलब क्या होता है, दस बटे सौ मतलब क्या हो जाएगा, एक बटे दस होता है। इसी प्रकार से बीस परसेंट का फ्रैक्चर वैल्यू तोड़ेंगे तो बीस बटे सौ मतलब कि पांच, एक बटे पांच होता है। इसी प्रकार से तीस परसेंट की फ्रैक्चर वैल्यू में तोड़ेंगे, तीस बटे दस सौ मतलब कि तीन बटे तीन बटे कितना होता है, दस होता है, तीन बटे दस होता है। ठीक है, इस प्रकार को याद रखेंगे हम। अब अब बताइए इसमें अब हमें क्या करना है, हमसे छूट पूछी गई है, छूट कितनी होगी। थोड़ी सी लाइन में हम इस क्वेश्चन को कर पाएंगे, अब फ्रैक्चर वैल्यू में पता है तो, लेकिन मैंने आपको निकाल के दिखाई ताकि आपको समझ में आ जाए कैसे फ्रैक्चर वैल्यू निकाली जाती है। तो यहाँ हमें बता दूं कि दस रुपए की चीज में यदि एक रुपए की छूट दी जाए तो वो अब नौ रुपए की बेची जाएगी। इसी प्रकार से पांच रुपए की चीज को हमें एक रुपए की छूट दी जाए तो चार रुपए की बेची जाएगी। दस रुपए की चीज को यदि तीन रुपए की छूट दी जाए तो सात रुपए की बेची जाएगी। तो इसी प्रकार से क्या हो जाएगा बेटा, देखो नीचे हम क्या करेंगे, इन सब की आपस में गुणा कर लेंगे। तो यहां देखो दस दशामलव सौ सौ पंजे पांच सौ हो जाएगा, और ये कितनी आ जाएगी, इनकी आपस में गुणा करिए, देखिए सात नेम तिरसठ, तिरसठ चौका कितना हो जाएगा, तिरसठ चौका होते हैं दो सौ बावन हो जाएगा, ठीक है, दो सौ बावन हो जाएगा। तिरसठ चौका कितना होता है, दो सौ बावन हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, देखो ये क्या इतनी छूट दी गई, हमारे पास इतने रुपए की कोई चीज लेके आए और इतने रुपए की छूट दी गई, तो हम क्या करते हैं परसेंटेज फ्रैक्शन निकालने के लिए, तो कहेंगे दो सौ बावन बटे दो सौ बावन बटे पांच सौ इंटू सौ, यही तो परसेंटेज फ्रैक्शन वैल्यू निकालते हैं। तो जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कट जाएगा, इसको हम डिवाइड करेंगे पचम पच्चीस जीरो पॉइंट चार, मतलब कितना आ जाएगा एक सौ चार, ये आ जाएगा तुम्हारा पचास पॉइंट चार। वही जो हमारा पहले आया था पचास पॉइंट चार, वही हम सौ में से पचास पॉइंट चार को घटा देंगे तो हमारे पास उनचास पॉइंट सिक्स आ जाएगा। देखो तरीका वही होगा करने का, कोई इशू नहीं है, आप उस तरीके से कर लेंगे तो भी बेहतर है, आप इस तरीके से कर लेंगे तो भी बेहतर है। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कैसे अच्छा लगता है करते हुए, फ्रैक्चर वैल्यू तोड़ के अच्छा लगता है, या फिर मैंने आपको जो ऊपर वाला तरीका बताया था कि 100 मान लीजिए और इंटू क्या कर दें, दस परसेंट की छूट है तो नब्बे रुपए का बेचेगा सौ रुपए की चीज को, वहीं अस्सी रुपए की बेचेगा यदि बीस परसेंट छूट दे रहा है, और गुणा करके सबकी निकालना एक ही साथ तो तीस मतलब कि तीस मतलब तीस परसेंट की छूट देगा तो सत्तर रुपए में बेचेगा, और जीरो से जीरो सबका काटेंगे जो कट जाएगा ना, तो ये पूरा। उसके बाद इनको देखो नौ इंटू आठ इंटू सात की आपस में गुणा करेंगे बटे दस बचे यहाँ, और इनकी पांच सौ चार बटे दस और पॉइंट ये जो यहां से हटाएंगे दस को तो यहां हो जाएगा पचास पॉइंट चार, वहीं सौ में से पचास पॉइंट चार को घटा देना है, जब घटाएंगे तो उनचास पॉइंट सिक्स बचेगा, वही हमारा आंसर है। आपको ये ऊपर वाली लाइन बहुत अच्छी लगती होगी, तो इसलिए आपको ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से क्वेश्चन को करेंगे। इस क्वेश्चन का करने का तरीका दो तीन हो सकते हैं, वो आप मैं इसलिए बता रहा हूं, आपको कोई दिक्कत ना हो, आपको जो अच्छा लगे उससे करिएगा। इस क्वेश्चन को एक बार देखिए, एक गांव में पुरुष और महिला का अनुपात भाई कितना है, आपको के पुरुष हैं ये महिलाएं हैं, जिनका अनुपात पांच अनुपात तीन है, जिसका कहना है गांव में कितने आठ सौ पुरुष हैं, मतलब कि पांच बराबर उन्होंने आठ सौ दे रखे हैं, तो एक बराबर कितना होगा, तो आप बोलोगे पांच, आठ सौ को पांच से डिवाइड कर दीजिए, पांच पांच एकम पांच होता है, पांच एकम पांच होता है और पांच छक तीस होता है, एक सौ साठ हो जाएगा, मतलब कि एक सौ साठ गुना होता है इसका, तो इसका एक सौ साठ गुना कितना हो जाएगा बेटा, एक सौ साठ गुना तीन का कितना होगा, छह छह तीन अड़तालीस, एक सौ चार सौ अस्सी हो जाएगा। Option number D is right होगा, सोलह बत्तीस सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा, मतलब इनकी गुणा कर लेंगे तीन से तो कितना इतना हो जाएगा चार सौ अस्सी। ऑप्शन नंबर क्या रहना है, जो महिलाएं होंगी इस गांव में वो महिलाएं होंगी चार सौ अड़तालीस। तो ऑप्शन हमारे सामने क्या रहने वाला है, डी इस परम सत्ता आंसर है। तो क्वेश्चन को चुटकियों में करेंगे, कोई भी क्वेश्चन आ जाए कोई इशू नहीं आएगा हमारे सामने, हर क्वेश्चन का सटीक आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, राम एक काम को दस दिन में कर सकता है, मोहन पंद्रह दिन में कर सकते हैं, दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। इसके दो तरीके होते हैं, एक तो होता है एक्स वाई बटे एक्स प्लस वाई, आप इससे कर सकते हैं, इसको एक्स मान लीजिए, इसको वाई मान लीजिए। जब भी दो बंदे मिलकर काम कर रहे हैं तो आप इस तरीके से निकाल दीजिए, ठीक है। और कभी कहते कि एक बंदा काम कर रहा है एक छोड़कर चले जाता है, तो भी आप इससे निकाल सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है दोनों। लेकिन जब मिलकर ही बात कर रहा है तो आप प्लस कर दीजिए, जब वो कह रहा है कि एक बंदा काम करता है एक छोड़ देता है तो इसमें से ए माइनस कर दीजिए, प्लस की जगह पे माइनस कर देंगे, आंसर आ जाएगा।
दो तरीके से इस क्वेश्चन को करने का तरीका बताऊंगा, जो आपका दिल करे वो कर देना। देखो इस तरीके को पहली ट्रिक से देख लो आप क्या है। देखो ये 10 इंटू पंद्रह की गुणा करेंगे और इन दोनों को जोड़ देना है। 10 प्लस पंद्रह को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो 10 इंटू पंद्रह बटे पच्चीस हो जाएगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो अब पांच से काट दीजिए, पचम पच्चीस होता है, पांच तीन पंद्रह होता है, पांच से काटेंगे पांच दूनी दस होता है। छह दिन में ये काम खत्म कर देंगे। Option number B is right है। दो लाइनों में इस क्वेश्चन को कर दिया हमने। एक तो तरीका ये होता है, दूसरा तरीका जान लो। यदि मान लीजिए राम किसी काम को दस दिन में कर रहा है, मोहन उस काम को पंद्रह दिन में कर रहा है, तो इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो तीस एलसीएम हो जाएगा। तो जो काटेंगे इसको, ठीक है, तो ये तीन दिन में खत्म कर देगा, ये दो दिन में खत्म कर देगा, ये दोनों मिलकर बात कर रहे हैं तो इन दोनों को जोड़ देंगे, पांच हो जाएगा। और पांच से क्या करेंगे, तीस को डिवाइड कर देंगे पांच से, तो हो जाएगा छह दिन में, पांच छह तीस दिन, मतलब कि छह दिन। अब आपको ये ट्रिक अच्छी लगती है तो ये कर सकते हैं, ऊपर वाली ये वाली अच्छी लगती है तो ये कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। दोनों ट्रिकों से आंसर आएगा, जो आपका दिल करे, जो आपको अच्छा लगे वो कर सकते हो, ठीक है, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। अब यहां देखेंगे भाग नंबर फोर जो हमारा आता है, पांच क्वेश्चन जो हमसे पूछे जाते हैं रीजनिंग के, उन क्वेश्चनों को देख लेते हैं कैसे रहेंगे इन क्वेश्चनों को। देखिए यहां बोला गया अगर एक संकेतिक भाषा में V O X E R शब्दकोश को ये लिखा जाता है तो इसको क्या लिखेंगे। तो देखो यहां है बी, हमें इनको हमेशा याद रखना, इनका अल्फाबेट नंबर आपको जिसको पता है वो इन क्वेश्चनों को आसानी से कर पाएगा, वो इन क्वेश्चनों को आसानी से कर पाएगा। तो यहां देखिए दो पंद्रह चौबीस पांच आठ अठारह कैसे लिख दिया, क्योंकि इनका अल्फाबेट नंबर होता है, याद रखिए बी का मतलब दो नंबर पे आता है, पंद्रह पंद्रह नंबर पर ओ आता है, तो इस प्रकार से। अब देखो दो से क्या हुआ है, यहां हम लिख लेते हैं, देखिए दो, उसके बाद में क्या हुआ है, दो से कितना पंद्रह, फिर चौबीस है, और फिर क्या है ई है पांच नंबर पे आता है, आर अठारह नंबर पे आता है, यहाँ कह रहा है ए हुआ है, ए कितने नंबर पे आता है बेटा, ए, ए देखो हम देखो इससे क्या लिखा गया है ए, तो ए आता है एक नंबर पे, उसके बाद में क्यू आता है सत्रह नंबर पे, उसके बाद में कितना आता है डब्ल्यू आता है तेईस नंबर पे, सात नंबर पे, और ये होता है ये भी सत्रह नंबर पे आता है क्यू, क्यू सत्रह नंबर पे आता है। इनके हमने यूनिट डिजिट यहाँ लिख लिए और इसके वाले यहाँ लिख लिए। अब आपस में ये देखिए इनमें क्या कंपेरिजन किया गया है। देखो यहां से क्या किया, एक घटाया गया, यहाँ दो जोड़े गए, यहाँ एक घटाया गया, यहाँ दो जोड़े गए, यहाँ एक घटाया गया। इसी प्रकार से हम यदि बात करें बाईस, देखो बी में से एक कम करेंगे तो यू बचेगा, आई में से आई में दो जोड़ेंगे, नौ में दो जोड़ेंगे तो ग्यारह, मतलब कि के हो जाएगा, तो के यहाँ है, यहाँ है, देखो यू, यू, यू वाला तो एम वाला तो कट ही जाएगा। ऑप्शन नंबर हम बी लगा देंगे। बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से करेंगे हर क्वेश्चन को, आप समझ सकते हैं, मतलब कि हमें पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है।
हमें पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। जब हमें पहला ऑप्शन दूसरा ऑप्शन मिल जाता है और बाकी सब कट जाते हैं तो हमें ऑप्शन से मतलब नहीं होता, हमें वही आंसर लगाना पड़ता है, क्योंकि हमारे पास एग्जाम में टाइम नहीं होता है ज्यादा और क्वेश्चन को करना पड़ता है। यहाँ देखो एक क्वेश्चन और है आपके सामने कि एक लड़की ने एक लड़के का परिचय, मान लीजिए वो लड़की ये है जो गर्ल है और एक लड़का है जो बॉय है, इसका ये लड़की परिचय दे रही है, तो हमने तीर का निशान इधर लगा लिया, परिचय देते हुए कहा कि वह ये लड़का है ना मेरे चाचा का, इस लड़की के चाचा है कोई, के पापा चाचा जी के भी पिताजी है कोई, ठीक है, उनकी एक बेटी है और बेटी का बेटा है। ये कह रहा है ये जो लड़का है ना उनकी बेटी का बेटा है, तो ये तो आपस में भाई बहन हो गए, और ये जो लड़की है वो चाचा की लड़की है, सॉरी इसके भाई की, इसके भाई है, इसके चाचा का कोई भाई है, उसकी ये बेटी है, ठीक है। तो ये जो ये जो पीढ़ी आप देख रही है ये सब भाई भाई हैं, उनके पिता ही ये है, इसके भी पिता ये होंगे, और इसकी बहन का कोई पुत्र है, ये उसका पुत्र है, ठीक है, ये उसकी पुत्री है, उसके चाचा की। तो ये क्या है, ये फुफेरे और ममेरे भाई बहन हुए। तो ये पूछ रहा है लड़के का लड़की से क्या संबंध है, लड़का लड़के कौन है लड़की का, तो आप कहोगे वो भाई है। लड़का जो है वो लड़की का कौन है, तो आप कहोगे भाई है। कैसा है, तो आप कहोगे फुफेरा भाई है उसका, इस प्रकार से। तो ऑप्शन नंबर, लेकिन हमसे फुफेरा नहीं बोला, यहाँ भाई का ऑप्शन दे रखा है तो ए लगा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, देखिए रिलेशन बहुत सिंपल होते हैं, क्वेश्चन निकाल सकते हैं। इस क्वेश्चन को सीरीज को पूरा करना है, तो करने का सही तरीका कौन बताने वाला है। देखो यहाँ है चार, चार के बाद कितने हुए छह, छह के बाद कितने हुए आठ, आठ के बाद कितने हुए दस। आप कहोगे सर दस कैसे हो गए, यार जे का मान दस होता है, ये आठ नंबर पे आता है, ये छह नंबर पे आता है, ये चार नंबर पे आता है। अल्फाबेट नंबर याद कर लो, क्वेश्चन बहुत इजी हो जाएंगे ये, ठीक है। तो मतलब कि डी के बाद ई, फिर एफ आता है, फिर जी, फिर एच आता है, फिर आई, फिर जे आता है, फिर जे, फिर के, के फिर जे के बाद क्या, के, फिर एल आता है, तो एल आ जाएगा, ठीक है। तो एल इस प्रकार से एबीसीडी हम याद क्यों करेंगे, हमें गिनती याद करनी है, बहुत अच्छे तरीके से होगा। इस प्रकार से देखो ग्यारह, ग्यारह में से क्या हुआ बेटा, ग्यारह में से दस रह गए, फिर नौ रह गए, फिर आठ रह गए, फिर कितना आ जाएगा सात, सात का मान क्या होता है जी। देखो एल जी कहीं दिख रहा है आपको, एल एफ तो है लेकिन एल जी केवल ए में है, तो यही लगा देंगे। पूरा क्वेश्चन को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, करना चाहो तो कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। देखो ये है बाई, बाई में से क्या हुआ है, बाई होता है बेटा पच्चीस नंबर पे, ये होता है तेईस नंबर पे, दो कम हुए, तेईस में से दो घटाए इक्कीस बचे, इक्कीस में से दो घटाए उन्नीस बचे, और उन्नीस में से दो घटाएंगे तो कितना बचेगा बेटा, सत्रह बचेगा, और सत्रह का मान क्या होता है, क्यू होता है, तो यही तो आ गया L G Q, option number A. Next question की ओर चलिए।
देखिए उनचासवां क्वेश्चन एक बार ध्यान से देखेंगे। रामू एक जगह ए से, मान लीजिए ए स्थान ये है, यहां से रामू पांच किलोमीटर उत्तर की दिशा में जाता है। उत्तर हमने मान लिया इस प्रकार से, ये पूरब है, ये उत्तर है, ये दक्षिण, ये पश्चिम है और ये दक्षिण है। उत्तर की ओर पांच किलोमीटर जाता है और उसके बाद बाएं मुड़ जाता है। जब ये बाएं मुड़ेगा तो इस साइड में उसका बाएं होगा, तीन किलोमीटर चलता है, फिर वह दाएं मुड़ जाता है और दो किलोमीटर चलता है, फिर वह दाएं मुड़ जाता है, फिर इस साइड में उसका दाएं होगा, फिर वह तीन किलोमीटर जाता है। अब वो दूसरे बी स्थान पर पहुंच जाता है। अब वो कह रहा है पहुंच जाता है तो ए से बी तक की दूरी कितनी होगी? तो कि यहां से लेकर, ध्यान से देखिएगा एक बार, एक बार ऐसे क्वेश्चन को, यहां से लेकर यहां तक की दूरी पांच किलोमीटर है और यहां से लेकर यहां तक की दूरी दो किलोमीटर होगी, क्योंकि यहां से यहां तक ये दो किलोमीटर है तो ये भी दो किलोमीटर होगी, तो ये दोनों को हम ऐड कर लेते हैं तो पांच प्लस दो बराबर सात किलोमीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए परम सत्य आंसर होगा। इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चनों को करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन को यदि देखा जाए तो यहाँ का दिए गए विकल्पों में से, आपको दिए गए विकल्पों में से क्रम को खाली स्थान भरना, भारी भरना होगा। अब खाली स्थान कौन सा है एक बार देखिएगा, खाली स्थान कौन सा है एक बार इसमें देखिएगा। यहाँ कह रहा है इसमें देखो चौसठ के बाद बत्तीस हुआ है, मतलब क्या है इसका आधा हुआ है, इसका आधा फिर सोलह हो गया है, फिर इसका आधा, फिर इसका आधा चार हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी परम सत्तर, मतलब कि सबका आधा हो रहा है, मतलब चौसठ का आधा बत्तीस, बत्तीस का आधा सोलह, सोलह का बत्तीस आठ, आठ का आधा क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। Army GD के लिए इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है मैं आपको डेली प्रोवाइड कराऊंगा एक प्रैक्टिस सेट पचास क्वेश्चनों का, जिसमें तीस क्वेश्चन एक अलग वीडियो में जी के जीएस से डालेंगे और बाकी एक वीडियो में मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन को मेंशन करेंगे। हर वीडियो को आप जरूर देखिएगा, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको वर्दी सौ परसेंट मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, love you.